Piaget, stages of cognitive development. Cognition से मुराद होती है वो तमाम चीज़ें जिनका ताल्लुक दुनिया का नॉलेज हासिल करने से है। देखना, सुनना, टेस्ट करना, टच करना, महसूस करना और सूंघना। अब ये पांच सेंसेस हैं, ये सेंसेशन है, ये भी कॉग्निशन नॉलेज देती है। इसको समझना कि ये किस चीज़ का टेस्ट है, ये किस चीज़ का रंग है, ये किस चीज़ की शेप है, ये कैसे मूव कर रही है, ये परसेप्शन है। तो कॉग्निशन में सेंसेशन, परसेप्शन, मेमोरी यानी सीखना, लर्निंग, लर्निंग को मेमोरी में महफूज रखना और डिसीजन करना, प्रॉब्लम सॉल्विंग। अब ये सारी जो डेवलपमेंट है ये एक दिन में नहीं होती। Piaget ने ये पेश किया कि बच्चों की जो Cognitive Development है वो स्टेजेस में होती है। जैसे जैसे बच्चे की थिंकिंग बेहतर होती है, एक स्टेज से दूसरी में जाता है, तो उसी तरह उसका बिहेवियर भी उसके मुताबिक होता हुआ नज़र आता है। इससे उसकी Cognitive Development हो रही है उनका पता चलता है। मसलन एक बच्चा एक साल की उम्र से छोटा है, आपके हाथ में एक चीज़ है, वो देख रहा है, आप वो चीज़ तकिए के या किसी किताब के नीचे छुपा दें तो उसकी आंख से ओझल हो गई, तो छः महीने के बच्चे को नहीं पता चलेगा, वो समझ गया गई। छुपी हुई चीज़ को वो नहीं समझ पाता कि निकाल लूँ। एक साल से ऊपर का बच्चा जो है वो तकिया हटाएगा और वो चीज़ निकाल लेगा। तो उसका बिहेवियर ये बता रहा है कि अब उसका जहन डेवलप कर चुका है और ये कॉन्सेप्ट समझता है। इसी तरह छोटे बच्चों को आपने छोटे से बड़े होते देखा होगा, जब वो पाँच महीने का है तो वो क्या कर रहा है, जब वो एक सवा साल डेढ़ साल का है तो वो क्या कर रहा है। अब वो चीज़ों के ऊपर एक चीज़ रखने को भी जान चुका है कि छोटी चीज़ को बड़ी पे रखना है। और फिर वो स्टेज भी आती है जब वो बैठ कर किताब में कुछ लिखता है। तो ये आप ये स्टेजेस देखते हैं, इसके पीछे क्या है, वो Piaget की थेरीज कि उसकी Cognitive Development हो रही है, उसके जहन में चीज़ों की समझ, अपनी समझ, स्किल सब मिलजुल के उसको वो बना रहे हैं कि वो उसका बिहेवियर जो है वो आपको मेच्योर, कुछ करता हुआ, कुछ स्किल्स, कुछ समझदारी में नज़र आ रहा होता है। इसमें जो चार स्टेजेस हैं, सेंसरी मोटर स्टेज जो है वो दो साल तक होती है पैदा होने के बाद, जिसमें वो चीज़ों को टच करके, उनको खोल के, बंद करके, गिरा के, उठा के, बांध के, खोल के सीख रहा होता है। उसके बाद प्री ऑपरेशनल स्टेज है, जब अभी वो उसकी थिंकिंग पूरी तरह ऑपरेशनल नहीं हुई लेकिन प्री ऑपरेशनल है, तो वो एक्सपेरिमेंट करके, हैंडल करके चीज़ों को उनके तमाम तरीके समझ रहा होता है। मसलन अलमारी खोलना है और फिर उसको बंद कर देना है, उसमें से चीज़ निकालना है। हम बच्चे को ज़िप करना, तस्मे बांधना।
प्री ऑपरेशनल स्टेज में सिखा सकते हैं, और उसमें भी दो साल की उम्र में नहीं, तीन चार पाँच तक जाके कई दफ़ा बच्चे अपने हाथों से वो चीज़ें करने लगते हैं। पहले उन्हें चम्मच से खिलाते हैं, फिर वो चम्मच को पकड़ के चीज़ें गिराते हैं, फिर वो चम्मच को सेंसरी मोटर स्टेज से निकलने के बाद अब उसको वो डायरेक्शन के साथ अपने मुंह तक ले जा सकते हैं। कि कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज ये है कि अब वो बाकायदा हर चीज़ के बारे में ये तवक्को की जा सकती है कि वो चीज़ों को सलीके से, सहूलत से और करेक्ट अंदाज में करेंगे। ये ग्यारह साल की उम्र तक चलती है। फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज जो है वो ग्यारह साल की उम्र से बाकी का जो एडल्टहुड है हमारा, बड़ी उम्र है, उस तक जाती है, जिसका मतलब ये होता है कि आप इतना बदल बदल के भी चीज़ें आ जाएं, आप उनके बारे में नए तरीके से कुछ कर लेंगे, नई पुरानी चीज़ को नई चीज़ से जोड़ सकेंगे, पुराने कॉन्सेप्ट के अंदर नए कॉन्सेप्ट शामिल कर सकेंगे। हो सकता है मेरे दादा ने ना देखा लेकिन मेरे वालिद ने कैमरा और उसको तस्वीर खींचना सीखा। अब जब कोई आजकल के ज़माने का कैमरा आएगा तो वो ये असल कॉन्सेप्ट उन्हें पता होगा। तो फॉर्मल ऑपरेशनल में ये है कि वो इस नई फॉर्म को पुराना जो कॉन्सेप्ट था कैमरे का उसमें एसिमिलेट कर लेंगे, जैसे हमारी जनरेशन कर रही है। हमने कभी ईमेल बचपन में नहीं थी, जैसे जैसे इंटरनेट और ईमेल का कॉन्सेप्ट आया, अब उसमें जो नई चीज़ें आ रही हैं, फाइल अटैच हो जाती है, पीडीएफ बन के चले जाती हैं, फिर मूवमेंट किस तरह डिटेक्ट हो जाती है, ये चीज़ें शामिल होती जाती हैं। तो ये एडल्टहुड में फिर ये चीज़ें आखिर में फॉर्मल ऑपरेशनल में आपकी लर्निंग का जो दायरा है वो बहुत बढ़ जाता है। इसका मतलब क्या है कि Cognitive Development हो गई है। ये अब वो जो स्टेजेस हैं उनके बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन है। वो दुनिया को पहली जो स्टेज है दो साल की उम्र तक सिर्फ सेंस और एक्शन के ज़रिए समझता है। खाया है, मुंह में डाला है, टच किया है, तो ये सिर्फ उसकी सेंसेस उसको एक्शन के ज़रिए उसको पता चल रहा है। फिर जो प्री ऑपरेशनल है उसमें वो लैंग्वेज और इमेजेस के ज़रिए समझता है, ठीक है, सेब है और सेब की तस्वीर है। कंक्रीट ऑपरेशनल में वो लॉजिकल थिंकिंग के काबिल हम हो जाते हैं, ठीक है। ये हमने देखा ना ना कि ये अठारह साल की उम्र तक ये है, तो इसकी कैटेगरीज भी आ जाती हैं कि ये खाने की चीज़ है, ये खेलने की चीज़ है, ये जानवर है, और जानवर भी कई तरह के होते हैं। तो पाँच छः साल का बच्चा जो है वो कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज में आ चुका होता है और वो एक्चुअली चीज़ों की कैटेगरीज को भी जानता है। फॉर्मल ऑपरेशनल में हम दुनिया को हाइपोथेटिकल थिंकिंग और साइंटिफिक रीजनिंग के ज़रिए समझते हैं, ठीक है, यानी ये चीज़ हो सकती है, ये नहीं हो सकती, क्यों हो सकती है, हम मंतक का इस्तेमाल करते हैं, हम कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करते हैं, और ये एडल्टहुड में होता है।
आपने जैसे स्टेजेस देखी, जब बच्चे प्रॉब्लम सॉल्व करने लग जाएं, चीज़ें जोड़ने और बनाने लग जाएं, तो वो एक ख़ास स्टेज पे आ चुके होती हैं। ये तमाम बच्चे जो आपने देखे हैं, ये तमाम पाँच साल से सात आठ साल की उम्र के हैं और उसकी वजह से उनका जो बिहेवियर है वो उनकी Cognitive Development को रिफ्लेक्ट कर रहा है। अब वो बच्चा एक एक्शन कॉपी कर रहा है जो एक जिम में किया जाता है, और ये जो पोजिंग का एक्शन है ये भी उसके अंदर एक कॉग्निशन की वजह से है।